एक राइटर एक वैंपायर लड़की की प्यार में पढ़ता है पर प्रॉलम तो भाई जब इस वैंपायर लड़की की सिस्टर इसी राइटर को रिजाने की कोशिश करती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको तो किस ओप दे डैम यह हॉलोड वैंपाय स्टोरी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा रागता है तो प्लीसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किस दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और एक बड़े से घर में हम हमारी मैन कैरेक्टर जवाना को देख सकते हैं वो आज रात एक रोमेंटिक मूवी देख रही थी उसे बहुत ही अकेला महसुस होता है सुबा होने पर घर में बलड पड़ा हुआ था उसकी मेड वहाँ पर आई जो इसे पोश लेती है इसके बाद अगले देन वो फिर से मूवी लेने के लिए एक स्टोर में गई यही पर उसकी नजर पाउलो से मिली जो हमारा और एक मेन कैरेक्टर है पाउलो को भी जोना बहुत अच्छी लगी थी बाहर बारिश आ रही थी तो जोना घर जाने के लिए जरा वेट करती है तब पाउलो ने उसे अप्रोश किया उसे ड्रिंग के लिए पूछता है यह दोनों ड्रिंग के लिए और एक दुसरे वो जानने लगे पाउलो एक्च्छल में एक स्क्रीन राइटर है वो अच्छे से राइट कर पाए इसलिए एक डिस्टिंग टाउन में वो आया हुआ है जोना कहती है कि मैं पोईट्री ट्रांसलेट करने का काम करती हूँ उसे एक रियर स्किन कंडिशन है जिस वज़े से वो सनलाइट में बाहर जा नहीं सकती उसे दिन बर घर में काम करना पड़ता है ये दोनों फिर जोना के घर पर आकर टीवी देख रहे थे थोड़ी दिर में पाउलो जोना को किस करने लग गया जोना ने रियलाइस किया कि बहुत बड़ी गल्दी होगी उसने उसे रोक लिया जाने के लिए कहा पाउलो गयता है मैं तुम्हें फिर से कॉल करूंगा जोना को पाउलो को इस तरीक से जाने देना पड़ा तो इसके लिए वो बहुत रोती है अगली दिन पाउलो ने जोना के घर पर कॉल किया जो मेड ने उठाय हुआ था पाउलो ने जोना के लिए मैसेज दिया कि आज रात वो एक बार में उसका वेट करेगा उसने बहुत देर तक उसकी वेट की पर वो आई ही नहीं दारेक्ली फिर उसके घर पर वो भोच जाता है जोना डोर पर चेन लगा करी दोर थोड़ा सा ही खोलती है वो उसे अब भी अंदर आने नहीं दे रही थी पाउलो कहता है तुम्हें जो भी बिमारी है हम सारा कुछ फिगर आउट कर सकते हैं प्लीज मुझे अंदर आने दो जोना उसे अंदर नहीं आने दे रही थी यह बाहर सही उसे किस करने लगता है किस करते करते पाउलो का लिप पर उसने पाइट कर दिया यह बहुत ही डेंजरस बाइट था और जोना ने पाउलो को घर जाने के लिए कहा अगली दिन सूपर शॉप में दोनों फेस से एक दुसरे को देखते है जुआना यहाँ से चली गई अगली रात वो उससे घर पर पहुँच गया था आज रात जुआना ने उसे अंदर आने दिया वो जुआना को फिगर आउट कर नहीं पा रहा था जुआना ने कहा मेरे पास आओ उसने उसे अपने दिल पर हाथ रखने के लिए कहा गयती है मुझे हार्ट ही नहीं है मैं सनलाइट में कही बाहर नहीं जा सकती मैं एक वहमपैर हू पाउलो इस बात पर थोड़ा सा वे बिलिव नहीं करता जुआना फिर उसे अपने बेडरू में लेकर आती है यहाँ पर उसने चेंज स्विगरा बांदी हुई थी पाउलो ने उसे बांद दिया और उसे की स्विगरा करने लग गया उसे गलत लग रहा था पर उसे देखना था कि जुआना उसे क्या दिखाना चाहती है वो जब एक्साइटर होई तो उसके दाद निकल आए थे उसके आखों का कलर भी बदल गया था पाउलो को फाइनली बिली हुआ पर फिर भी वो नहीं डरता जुआना के कव स्वेकराव निकाल देता है इसके बाद वो उसके साथ इंटिमेट होने लग गया तो भी जुआना पाउलो को काट लेती है सुबा होने पर जुआना ने कहा तुम्हारे साथ रहने के लिए में कुछ भी कर सकती थी पाउलो को काटने के बाद वो भी वैंपार बनेगा यह एक वे था उसके साथ तो रह सकती थी अब वो उसे इस वर्ल्ड के बारे में सब कुछ चीज़े सिखाएगी इस घर में इनकी जो मेड है इसे रेर ब्लड डिसॉर्डर है इस वज़े से कौना को उसका ब्लड टेस्ट करने की अर्ज नहीं होती वो किसी भी हूमन को हट नहीं करती सिर्फ एनिमल के ब्लड पर ही जीती है जौना ने पावलो से कहा कि हम कभी भी एज नहीं होंगे अगर हमें चोड भी आई तो जल्दी से हील हो जाते है हम हमेशा के लिए एक साथ रह सकते है जौना पावलो को हंट वेगरा करना सिखाती है इसी के बैरलल में हम हमारी और एक मेन कैरेक्टर मिमी को देखते है मिमी एक रेकलेस वेंपायर है उसे जो लगता है वो कर डालती है किसी को भी टरन कर दिया किसी भी city में चली गई एक रात अचानक से वो पावलो और जौाना के पास आ गई एक्शोल में वो जौना की सिस्टर है जौना हमेशा मिमी को उसके behavior के लिए बहुत ही hate करती है मिमी ने आकर कहा कि एक week के लिए में यही रहूंगी एक्चुल में जिस घर में हो रह रहे हैं यह उनका नहीं है एक वैंपर एक्ट्रेस है उसने उन्हें रहने के लिए जगा दी हुई थी रात में फिर यह सब मिलकर बात कर रहे थे एक्चुल में मिमी पास साल से एक ही जगा पर रहे रही थी पर हो गहती है मेरे फ्रेंड्स सारे लोगों को पता चलने लग गया था इस वज़े से मुझे मूँ होना पड़ा पाउलो को मीमी से बात करकर उसे जान कर लगता है कि यह नॉर्मल है पर जौना उसे कहती है कि वो क्रेजी है तो इस बात में पता चलेगा इस वह एंपायर के लाइब बहुत ही हार्ट है जौना को इस पर बहुत गुस्सा आ किया उसने एक्ट्रेस को कॉल लगया कहा कि मीमी यहां रहे नहीं सकती वो आट आफ कंट्रोले कुछ भी कर सकती है एक्ट्रेस कहती है कि मीमी ने मुस्से बात के थी वो अब बदल रही है एक रात पावलो जौना को एक रेस्टार्ण में लेकर गया उसे बता था कि जौना को इस घर में रहना अच्छा नहीं लग रहा उसे गहता है मेरे पास थोड़ी से पैसे है एक जगा बजा कर एक अच्छा सा घर हम बाई कर सकते हैं एक नई स्टार्ट कर सकते हैं जौना को भी एडिया बहुत अच्छा लगा और यह इनका plan बन चुका था इसी के parallel में मिमी एक club में गई वहाँ पर एक लड़के से मिली उसके साथ intimate होकर उसे turn कर देती है आजरा जोना और Paul ने animal की शिकार की थी इसी animal को पाउलो जो बरी कर रहा था तब ही मिमी उसके पास आई वो उसे कहती है जोना को तुमने bite करने दिया तुम ऐसा कैसे कर सकते हो क्या तुमें कुछ mentally problem है मुझे तुम self destructive लगते हो जो उसके लिए बहुत ही attractive है वो यहाँ अपर उसके साथ flirt कर रही थी पाउलो से भाड में जाने के लिए कहता है इसके बाद एक रात यह actress के पास एक party में आये हुए थे यहाँ अब अजवाना पाउलो को सब लोगों से मिलाती है इस party में सब लोग vampire से थे कुछ लोगों को यह vampire के lifestyle अच्छी लगती है तो कुछ लोगों को नहीं यह जब सब मिलकर discuss कर रहे थे तो कुछ लोग कहते हैं कि हमें humans पर हमला करना चाहिए यह world अब हमें बिलॉंग करता है actress कहती हैं कि मेरे पास synthetic blood है government हमें supply कर सकती है अब तक किसी भी human को पता नहीं है अगर पता चला तो इन्हें मार डालेंगे इस वज़े से government से कुछ भी बात नहीं कर सकते मीमी इस party से जल्दी घर चली गी वो दो लोगों के साथ जाकर घर में intimate हो रही थी जो ज़वाना घर पर बोजे तो इन लोगों को घर से बाहर निकाल देती है इन दोनों में जगड़ा हो कया था अब बहुत ही रात हो चुकी थी ये दोनों लोग जो घर से बाहर निकले अब डर रहे थे अचानक से मीमी ने उन पर हमला कर दिया अब वो लोग जब कायब हो गए तो जो जोना मीमी पर बहुत जादा गुसा हो गए वो से गन्फरेंट कर दिया कहती कि वो गए कहा मीमी कहती कि वो होस्पिडल में होंगे जोना उस पर चीट रही थी तो मीमी ने डायरेकल उसका गला पकड़ लिया कहती है मेरे लाइफ से दूर रहो मैं जल्दी यहां से चली जाओंगी अब बहुत दीन हो चुके थे पर पाउलो ने अपने एजन को कॉल नहीं किया था एजन उसके लिए वरी कर रहा था तो उसके टाउन में आ गया हर जगा अपर उसने उसे ढूणने की कोशिश की पर कहीं भी ढूणनी पाया फाइनली वो बारे में आया बार्टेंडर से बात करता है उसका पता बुझता है एक्च्वल में बार्टेंडर पाउलो को लाइक कर दी थी इस वज़े से उसे पता था कि पाउलो अब जवाना के साथ रिलिशन्शिप में है ये एजन जवाना के घर पर बोचा वो बहुत ही इंपरेस्ट हो जुका था पाउलो से गहता है कि अब मैंने राइटिंग भी स्टार्ट कर दी है एजन ने जब ये पेज़ेस पड़े तो बहुत ही इंपरेस्ट हुआ ये डिनर पर जवाना से गहता है तुम्हारी वज़े से पाउलो में बहुत सारा चेंज आया है पहले वो किसी से जादा बात नहीं करता था बहुत ही अज़ेब सी बुक्स लिखता था अब इस बार उसने बहुत अच्छी बुक लिखी है फाइनली वो इंसानों की तरह लग रहा है वो उन दोनों के लिए बहुत खुश था इनका डिनर हुआ पर एज़ेंट बहुत ही ट्रंक हो चुगा था पाउलो से बुशता है कि आज राद में यही रुख सकता हो इन्हें कुछ भी प्रॉल्म नहीं था राद में अचानक किसी ने एज़ेंट पर हमला कर दिया यह सपना जौना को आता है सुबा होने पर वो एज़ेंट का रूम देखने के लिए गई तब उसे पता चला कि यह सपना नहीं था एक्च्वल में उसने एज़ेंट को मारा था वो राद में अपनी अर्चेस को कंट्रोल नहीं कर पाई थी वो यह सारी जगा साफ एकरा करकर इसे कंट्रोल में ले लेती है पावलो को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलने देती है ज़ाना को लगता है कि मीमी उसके लाइफ में फिर से वापस आई उसे के इंफ्लुएंस की वज़े से उसे भी याज़ेस वापस आ रही है मीमी को घर से निकालने के लिए उसने एक्ट्रेस को कॉल किया वो गया थी कि मीमी किसी को भी टर्न कर रही है वो बहुत ही रेकलेस है हम उसे इस टाउन में नहीं रहने दे सकते है एक्ट्रेस ने कहा, यह थोड़े दिनों में मेरा प्ले है वो देखकर, यहांसे चली जाएगी थोड़े दिनों की तो बात है यह सारी बात यहां की सरवण सुन रही थी अब इसके बाद उस एक्ट्रेस की प्ले की नाइट आई यह प्ले बहुत ही successful हुआ था एक्ट्रेस से मिलने के लिए एक डीनेजर लड़की बहुत ही एक्साइटेट थी यह मीमी ने देख लिया उसे गहती है कि मैं उस एक्ट्रेस की फ्रेंड हू तुम मेरे साथ उसके घर पर चल सकती हो आज कल जौना मीमी को लेकर बहुत ही वरीड थी पाउलो से कहता है कि जाद वरी मत करो जब वो शावर ले रहा था तो अचानक से पीछे से मीमी उसके पास आ गए वो उसे केस करने लगते है उसके साथ वो इंटिमेट हो गए जाते जाते उससे कहती है अगर तुम मुझे चाहते नहीं तो मेरे साथ इंटिमेट नहीं होते इसमें गल्दी तुम्हारी भी है ये जुआना से रिवेंज लेने का मीमी का प्लान था इसके बाद नेक सीन में टीनेजर को लेकर मीमी एक्ट्रेस के घर पर आके उन दोनों को उसने इंट्रेस करवा दिया एक्ट्रेस इस बात से बहुत गुसा हो गई थी वो मीमी से अकेले में बात करती है कहती है कि मैं 100 years से मैंने किसी भी human को नहीं मा रहा है जैसे जैसे टाइम बीता जाता है तो अपनी अर्च कंट्रोल करना ये बहुत ही hard होता है एक्ट्रेस को इस टीनेजर को देखकर कंट्रोल करना बहुत ही hard था मीमी कहती कि मैं उसे लेकर जाती हू मीमी ने टीनेजर को जाने से पहले पानी दिया पर एक लास टुटा हुआ था इस वज़े से इस टीनेजर इंजोर्ट हो गे बलर देखकर अब एक्ट्रेस अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाई वो इस टीनेजर को मार डाल दिया इसके बाद मीमी ने एक्ट्रेस से गहा इस सब चीजों को में देख लूँगी किसी को भी पता नहीं चलेगा पर सिर्फ तुम इस टाउन में मेरे ले एक घर लेकर दो मीमी हमेशा से यही रहना चाहती थी तो इसलिए उसने प्लान किया एक्ट्रेस को फशा लिया और अब उससे पैसे लेकर वो घर बाय करेगी नेज़डे पाउलो और जुआना यह दोनों अलग सिटी में जाकर अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने वाले थे पर अब पाउलो को बहुत ही गिल्टी महसुस हो रहा था मीमी और उसके बीज में जो भी हुआ इस सब बात तो जौना को बता देता है वो बैचारी बहुत हर्ट हो कही थी वो बहुत रोई इन दोनों ने इस पर बहुत सोचा जौना भी फिर कनफेस कर दिया तुमारे एजन्ट को मैंने मार डाला था दोनों मैंसे कोई भी परफेक्ट नहीं यह दोनों अपनी लाइफ एक साथ ही जीना जाते इसलिए एक दुसरे को उनोंने माफ कर दिया था अब मॉर्निंग में जब मीमी घर आ रहे थी तब अचानक से उसके गाड़ी के सामने डियर आ गया इस वज़े से उसका कंट्रोल चला जाता है गाड़ी एक पेरिसे डख रहे और वो बहुत जादा इंजोर हो गई थी अगर वो पूरी तरीके से सुबा होने से पहले घर पर नहीं बोची तो उसकी स्कीन बर्न करने लगेगी पर अपनी चोटों की वज़े से वो कुछ भी करने पाती सनलाइड की वज़े से उसकी स्कीन पर बर्न आने लगे थे वो क्रॉल करते करते घर आने की कोशिश करती है पर रस्ते में उसे उनकी मेड मिली मेड ने जवाना की बाते सुनी थी उसे बता था कि मी में एक बहुत इखटेव एमपायर है वो इनोसन हुमन को मार डालती है इस वज़े से उसने उसकी कोई भी हेल्प नहीं की इसके ओपोजिट में मेड ने मिमी को मार कर उसकी बॉड़ी बैग्स में भरती इसके बाद पावलो और जवाना या अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक अलग सी सीटी में चले गए यह जैसे भी है वैसे ही इन दोनों ने एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लिया है इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्लिशन अच्छा रगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दवने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया